Good evening everyone. आज के वीडियो में मैं एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन का आंसर देने वाली हूँ और उस क्वेश्चन का जो आंसर है बहुत ही सिंपल है, बट बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं रहता है कि उनकी लाइफ में ऐसा क्यों हो रहा है। तो वो क्वेश्चन कौन सा है? वो क्वेश्चन ये है कि हम जो richness की जर्नी हमने जो शुरू की है या ऑलरेडी अभी जो एग्जिस्टिंग आपकी richness की जो जर्नी है उसमें बहुत सारी बाधाएं या सबसे इम्पोर्टेंट बाधा कौन सी है या कौन सा वो ऑब्स्ट्रकल है जो आपकी richness की जर्नी में बार बार आता है और आपको आगे बढ़ने ही नहीं देता है। जैसे बोलते हैं ना, एक दूसरे की टांग खींचते रहते हैं और वापस फिर हम उसी जगह पे आ जाते हैं। जैसे ही कोई आगे बढ़ने की कोशिश करता है वैसे ही कोई दूसरा व्यक्ति उसकी टांग खींच देता है और वो वापस नीचे आ जाता है। तो इसका सबसे बड़ा कारण क्या है, या फिर आप अपनी इनकम को कैसे बढ़ा सकते हो, या आपकी लाइफ में जितनी भी पेमेंट आप ले रहे हो या जितनी भी फाइनेंशियल जो स्टेटस है आपका वो वहीं रुका पड़ा है, वो बढ़ नहीं रहा है, या आपकी पेइंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है उसके बावजूद भी आप उतना पे नहीं ले रहे हो या आपकी इनकम नहीं बढ़ रही है, तो ऐसा क्यों है? या आप सक्सेसफुल होना चाहते हो और आप success की जर्नी में निकले भी हो बट आप अभी हाईएस्ट पोटेंशियल तक नहीं पहुंच पाते हो या हाईएस्ट success को एंजॉय नहीं कर पाते हो, वहाँ तक पहुंच नहीं पाते हो, तो उसके पीछे सबसे बड़ा कारण क्या है? तो उसके पीछे सबसे बड़ा जो कारण है, वैसे तो बहुत सारे कारण होते हैं, कई बार फेलियर्स बहुत आते हैं तो लो कॉन्फिडेंस की वजह से हम उसको अलग तरीके से लेते हैं या हम निराश हो जाते हैं, क्योंकि हर किसी में इतना पावर या इतना जो उसका सत्व रहता है वो इतना प्रबल नहीं होता है कि वो खुद को समझा सके और आगे बढ़ सके। कुछ लोगों का रहता है और वही लोग आगे चल के बिलियनियर बनते हैं, क्योंकि उनको कोई बहुत ज़्यादा समझाने वाले लोग नहीं रहते, वो खुद से ही अपने फेलियर से सीखते हैं, रिस्क लेते हैं। ये उनके बहुत बड़े गुण हैं, इसको हर व्यक्ति को अपनाना चाहिए। और वो तभी आता है जब खुद पे इतना भरोसा हो, खुद पे इतना विश्वास हो कि नहीं, इस फेलियर हुआ तो क्या हुआ, इस फेलियर को मैं अपनी फॉर्च्यून या अपने भाग्य में बदलूंगा या इसको सुधार करके मैं आगे बढ़ूंगा। इस तरह से वो अपने फेलियर से भी सीख लेते जाते हैं और आगे बढ़ते जाते हैं। तो इस तरह से वो लोग खुद ही अपने आप में इतने प्रबल होते हैं कि वो फेलियर से खुद को निकाल लेते हैं, बट हर कोई ये नहीं कर पाता है। तो उन सभी के लिए ये मैं बताना चाहूँगी कि सबसे बड़ी बाधा क्या है, हम क्यों अपनी हाईएस्ट पोटेंसी तक नहीं पहुँच पाते हैं या क्यों हम मैक्सिमम richness के पाथ पे आगे क्यों नहीं बढ़ पाते हैं। तो सबसे बड़ा जो कारण है वो इस बुक में भी मुझे मिला, the power of your subconscious mind, doctor Joseph Murphy का। और कॉमन कारण तो सब इसी तरह के हैं जो मैंने अभी बताया कि फेलियर होता है, उसको हम समझा नहीं पाते हैं अपने आप को, या दूसरे कोई हमारे पास नहीं रहता जो हमें गाइडलाइन करे। बट अगर आप ये जो बाधा है जो मैंने अभी इस बुक में पढ़ी, तो मैंने सोचा आपके साथ भी बताती हूँ, ये सच में एक बहुत बड़ी बाधा है और बहुत सारे लोग इसके बारे में जानते नहीं हैं। और सिर्फ ये एक बाधा ही आज आप दूर कर दीजिए तो आपकी richness की जर्नी हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होगी। और वो कौन सी बाधा है? वो बाधा है कि हम दूसरे की success को अप्रिशिएट नहीं करते हैं। वो बाधा है talking negative about others wealth, others success. ये सबसे बड़ी बाधा है। अब ये क्यों बाधा है सबसे बड़ी? क्या होता है जब हम आ, कहीं ना कहीं हमारे अंदर कंपटीशन की चीज़ रहती है। अगर आपने डिवाइन सोर्स से खुद को कनेक्ट नहीं किया है, बहुत कम लोग होते हैं जो ये सब चीज़ों को समझते हैं, बट ज़्यादातर लोग क्या है इन सब चीज़ों को समझते नहीं हैं, इसीलिए उनके लिए ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जब हम अपने आप को डिवाइन सोर्स से कनेक्टेड नहीं पाते हैं तो हम यहीं के लोगों के विचारों में ही घिरे रहते हैं। हम अगर कुछ बिज़नेस करना चाह रहे हैं या हम आगे बढ़ना चाह रहे हैं तो हमारे साथ में जो है हम उनसे कंपेयर करना शुरू कर देते हैं। यही सबसे बड़ी मिस्टेक है। और जब हम उनसे कंपेयर करना शुरू करते हैं तो उनकी इनकम से भी हम कंपेयर करना शुरू कर देते हैं या उनकी success से भी हम कंपेयर करना शुरू कर देते हैं। हालांकि हम बोलते नहीं, ये सब साइलेंटली होता है, बट आपके सबकॉन्शियस माइंड में सारे इंटेंशंस, इमोशंस के जो इंटेंशंस होते हैं वो रजिस्टर्ड होते जाते हैं और फिर उसका ही मिला जुला रिजल्ट आपकी लाइफ में रियलिटी बन के आता है। तो क्या होता है, हम जाने अनजाने में भी दूसरे की success को, जैसे ही हमें न्यूज़ मिलती है कि देखो उसका इन प्रमोशन हो गया, उसकी इनकम बढ़ गई या वो बहुत लाइफ में बढ़ गया, तो कहीं ना कहीं हम अप्रिशिएट ज़रूर करते हैं, बट कहीं अंदर अगर आपने सच में इनर वर्क नहीं किया है तो कहीं ना कहीं वो एक feeling आपके अंदर आ जाती है कि वो वर्थ रख रहा है या नहीं। कहीं ना कहीं आपके अंदर ये जेलसी की feeling या कंपटीशन की feeling आ जाती है और जहाँ ये feeling आती है वहीं पे ही हम उसकी वेल्थ को साइलेंटली या अंदर ही अंदर हम उसको अप्रिशिएट नहीं कर रहे होते हैं। और अगर हम किसी की भी success को अप्रिशिएट नहीं कर रहे होते हैं तो इनडायरेक्ट वो हमारी success को हम अप्रिशिएट नहीं कर रहे होते हैं। माय डियर फ्रेंड, ये बहुत बड़ा लॉ है। हम सभी सोलमेट हैं।
अगर हम दूसरे की success को सेलिब्रेट करना शुरू कर देंगे, अप्रिशिएट करना शुरू कर देंगे मन से, साइलेंटली मीन्स बताना नहीं है बट मन से ये चीज़ों को याद रखना है कि दैवीय धन की कोई कमी नहीं है, दैवीय सफलता की कोई कमी नहीं है और हम उसी का हिस्सा हैं। हमारे हिस्से की धन दौलत सफलता खुशी कोई नहीं ले सकता और ना ही हम किसी और की ले सकते, सबके लिए पर्याप्त है। यहाँ पे जब ये भावना आ जाती तो कंपटीशन की भावना रहती ही नहीं है। और जब हम दूसरे की success को अप्रिशिएट करते हैं, अंदर से उसको बधाई देते हैं, अंदर से उसको एक्सेप्ट करते हैं, उतने ही खुश होते हैं, तो उसकी सफलता में वो खुश हो रहा है कि नहीं ये तो बात की बात है, बट आप अगर खुश हो रहे हो तो ये आपकी सफलता की ही खुशी है, क्योंकि हम सब एक ही हैं। और यूनिवर्स या आपका सबकॉन्शियस माइंड ये नहीं जानता है कि आप किसकी सफलता को इंजॉय कर रहे हो, किसकी सफलता को अप्रिशिएट कर रहे हो। उसको बस इमोशन समझ में आते हैं और रियल इमोशन समझ में आते हैं, और वो इमोशन ऐसे होते हैं जैसे आपकी सफलता है। तो किसी दूसरे की सफलता को भी हम अगर इंजॉय कर रहे हैं तो वो हमारी सफलता ही है और वही अट्रैक्ट होगी। आप एक बार ऐसा करके देखिए, खुद की सफलता को तो सेलिब्रेट करना ही है, दूसरे की सफलता को भी दिल से अप्रिशिएट करना है, दिल से धन्यवाद देना है, दिल से इंजॉय करना है। वो इनडायरेक्ट आपकी ही सफलता है और आप उसमें जो एक्शन ले रहे हो, जो फील कर रहे हो, वो वैसा ही सेम है जैसे आप अपनी सफलता को एंजॉय कर रहे हो। क्योंकि सबकॉन्शियस माइंड ये नहीं जानता कि ये सफलता आपकी है या उसकी है या किसी और की, उसको सिर्फ यही समझ में आता है कि सफलता को एंजॉय किया जा रहा है, तो वही आपकी लाइफ में आती है। तो अगर आपको अपनी इनकम इंक्रीज़ करनी है, अपनी सप्लाई को बढ़ाना है या लाइफ में आगे बढ़ना है, सफल होना है, अपने रास्ते की जो richness की रोड है या richness का पाथ जो आपने चुना है, अगर उसकी बाधाओं को हटाना है तो my dear friend आज ये सबसे बड़ी बाधा को अपनी लाइफ से हटा दीजिए। और वो बाधा क्या है? दूसरे की success या वेल्थ को नेगेटिव, निगेटिवली लेना या उसके लिए नेगेटिव बोलना या उसको अप्रिशिएट नहीं करना। तो आज से इसको ख़त्म कीजिए और ख़ुद की हो सफलता, किसी और की सफलता हो, सबको एंजॉय कीजिए, इनर बीइंग से एंजॉय कीजिए, ऐसे एंजॉय कीजिए कि वो आपकी ही सफलता है और यही आपकी सफलता का राज भी है और एक ना एक दिन आप उस सफलता तक पहुंचोगे ही, ये गारंटी है। तो डॉक्टर जोसेफ मर्फी ने इसको बहुत अच्छे से समझाया है। तो आज से आप भी यही काम करना शुरू कीजिए और अपने richness की रोड को स्मूथ बनाइए, उसमें किसी भी तरह की बाधा ना डालिए और सबकी success को एंजॉय कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो।